तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung के मोबाइल की आपको 10 टिप बताने वाला हूँ। उन टिप को अगर आप फॉलो करेंगे तो वहाँ पर आपकी मोबाइल की बैटरी की लाइफ थोड़ी इंक्रीज हो जाएगी, या कह सकते हैं मोबाइल की जो ड्यूरेशन है बैटरी के चलने का वो थोड़ा वहाँ पर इंक्रीज हो जाएगा। दोस्तों ये टिप्स क्या हैं, कैसे उनको यूज़ करना है, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ टेन बैटरी सेविंग टिप्स। दोस्तों तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहला जो टिप बताने वाला हूँ उसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल के जाना है आपको यहाँ पर सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग के जाने के बाद आप यहाँ ऊपर की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है अकाउंट एंड बैकअप वाला, आपको दिख रहा होगा अकाउंट एंड बैकअप वाला, आपको उसके अंदर जाना है। उसके अंदर जाने के सबसे ऊपर आपको एक ऑप्शन मिलता है मैनेज, आपको दिख रहा होगा दोस्तों मैनेज अकाउंट, आपको उसमें जाना है। उसमें जाने के बाद सबसे नीचे की तरफ आएंगे, आपको एक ऑप्शन मिलता है ऑटो सिंक्रोनाइजेशन डेटा, आपको इसको ऑफ कर देना है। यहाँ पर आप ऑफ करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे आपको एक नरेशन दिखाएगा, this will be Tata users battery power conserve battery power but you need to synchronize manually to collect the most information. इनका कहना है कि अगर आप इसको ऑफ कर देंगे तो जो जितना भी डेटा आपके लॉगिन है, जितने भी अकाउंट्स लॉगिन है, तो उनका सिंक्रोनाइजेशन बंद हो जाएगा। जब आप उन ऐप को खोलेंगे तब वो जाके ऑन होगा। लाइक अगर आपने जीमेल यहाँ पर लॉगिन कर रखा है, अगर आपके पास कोई मेल आया तो आपके पास ऑटो सिंक्रोनाइजेशन ऑफ कर दिया तो मेल आपको दिखेगा नहीं जब तक कि आप अपने जीमेल को ओपन करके नहीं देखेंगे। तो आप इसको अपने हिसाब से बहुत ईजीली इसको सिंक्रोनाइजेशन को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। कैसे? आप यहाँ नीचे की तरफ स्वाइप करेंगे तो आपको देखेंगे यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा सिंक्रोनाइजेशन का। नोटिफिकेशन पे आप डायरेक्टली यहाँ से इसको ऑन और ऑफ़ कर सकते हैं। अगर आप इसको ऑफ़ कर देंगे तो आपकी मोबाइल की बैटरी बहुत अच्छी बचेगी, क्योंकि ये बैकग्राउंड में सिग्नलाइजेशन डेटा करता रहता है, तो वहाँ पर आपकी बैटरी और डेटा दोनों ही बचेगा अगर आप इसको ऑफ़ कर देंगे दोस्तों। उसके बाद जो दूसरा बताने वाला हूँ दोस्तों वो है लोकेशन को लेके। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर आप आपके बार बार यहाँ पर लोकेशन ऑन रहता है। लोकेशन ऑन होने से होता क्या है, ये बहुत बैटरी खाता है आपकी। अगर आप इसको ऑन करके रखेंगे तो ये बहुत बैटरी खाता है। अगर आपका यूजेस कम है तो आप इसको मैं कहूँगा बंद करके रखें। अगर आपका यूजेस जब आपको ज़रूरत पड़े तो आप नॉर्मली इसको ऑन कर लीजिए और उसको उसी टाइम यूज़ करेंगे तो आपकी यहाँ पर बैटरी सेव अच्छी खासी हो जाएगी दोस्तों। इसमें एक और ऑप्शन आपको करना रहेगा लोकेशन को ऑफ करने के बाद, तीसरी भी बोल सकते हैं या तीसरा टिप बता रहा हूँ। उसके लिए आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है लोकेशन वाले ऑप्शन पे, आपको दिख रहा होगा यहाँ लोकेशन वाले ऑप्शन पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जाना है, ये लोकेशन ऑन रखोगे तो आपको दिखेगा। यहाँ पर जाना है आपको इम्प्रूव एक्यूरेसी पे, और आपको यहाँ पर वाईफाई स्कैनिंग और ब्लूटूथ स्कैनिंग दिख रही होगी, आपको दोनों को यहाँ पर ऑफ कर देना है। इससे भी आपकी मोबाइल की बैटरी बहुत हद तक यहाँ पर आपकी सेव हो जाएगी दोस्तों। उसके बाद जो मैं फोर्थ बताने वाला हूँ दोस्तों वो है बहुत ही अच्छा, वो आजकल बहुत अच्छा ट्रेंड में चल रहा है वाला जो नया फीचर बताने वाला हूँ या फोर्थ टिप बताने वाला हूँ। आपने देखा होगा दोस्तों, आपको कुछ टाइम से आपको एक नया ऑप्शन मिल रहा है गूगल की तरफ से, नियर बाय शेयर। दोस्तों ये नियर बाय वाला शेयर क्या है, बैकग्राउंड में इसकी एक प्रोसेस रन होती रहती है। आपके आसपास कोई भी नियर बाय शेयर का, का ऑन करके बैठा होगा तो आपका वहाँ पर स्कैनिंग करता रहता है। आपको इसको अंदर से इसकी सेटिंग पे बंद कर देंगे तो ये बैकग्राउंड में फालतू के स्कैनिंग नहीं करेगा, तो वहाँ पर भी आपकी बैटरी सेव होगी। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ कनेक्शन पे। कनेक्शन पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है मोर कनेक्शन, आपको मोर कनेक्शन पे जाना है। वहाँ पर आप देखेंगे सबसे ऊपर आपको दिख रहा है नियर बाय डिवाइस स्कैनिंग, तो आपको इसको ऑफ कर देना है। ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑन होता है, आपको इसको ऑफ कर देना है। जब आप उसको यूज़ करना हो तो आप चाहे यहाँ से ऑन कर सकते हैं, चाहे तो अपने यहाँ पर सेटिंग से टगल से इसको ऑन करके आप इसका यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। तो इससे भी आपकी मोबाइल की बैटरी काफ़ी हद तक सेव होने वाली है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों मैं जो फिफ्थ बताने वाला हूँ वो भी बहुत कमाल का फीचर है, या बोल सकते हैं कमाल का टिप है। उसके लिए आपको जाना होगा अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर जाना है आपको डिस्प्ले पे। दोस्तों एक चीज़ देखेंगे, यहाँ पर मैंने इसको वो लाइट कर रखे रखा है। लाइट में आप देख रहे होंगे कितनी ज़्यादा यहाँ पर ब्राइटनेस को ले रहा है, और जितने ज़्यादा आप ब्राइटनेस लोगे उतने ज़्यादा मोबाइल की लाइट जलेगी और उतने ज़्यादा आपकी बैटरी वहाँ पर इफेक्ट होगी। तो आप यहाँ पर इसको कोशिश करिए, आप इसको डार्क मोड पे ही ऑन यूज़ करें। डार्क मोड पे क्या होगा, जितने भी आपके वाइट्स की लाइट जलती हैं वो सब बंद हो जाएंगी और वहाँ पर आपकी बैटरी सेव हो जाएगी। तो आप तो एक चीज़ यहाँ करना है कि आपको पहले इसको डार्क मोड पे यूज़ करना है। उसके बाद जो सिक्स स्टेप बताने वाला हूँ उसके लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल रहा है एडेप्टिव ब्राइटनेस, आपको इसको ऑन करके रखना है। फिलहाल मैं लाइट कर लूँ ताकि आपको ईजिली यहाँ पर दिखेगा। मैं भी डार्क मोड पर ही अपना मोबाइल अधिकतर यूज़ करता हूँ। यहाँ पर आपको देखेंगे जो सिक्स वाला है एडिक्टिव ब्राइटनेस, आपको क्या करना है, एक अपना ब्राइटनेस को परफेक्ट सेट कर लेना है, उसके बाद यहाँ पर एडिक्टिव ब्राइटनेस को ऑन कर लेना है। इससे होगा क्या, जब अगर आप धूप में जाएंगे या नाइट में होंगे तो ऑटोमेटिक अपने हिसाब से ब्राइटनेस को इंक्रीज़ कर लेगा, आपको बार बार इंक्रीज़ करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और जब ऑटोमेटिक करेगा तो वहाँ पर आपके मोबाइल की बैटरी को भी सेव करेगा, क्योंकि अगर आप अपने हिसाब से करा, आपने फुल कर दिया तो हमेशा के लिए फुल हो जाएगा, तो वहाँ पर आपकी मोबाइल की बैटरी बहुत ज़्यादा खाएगा। तो आपको एडिक्टिव ब्राइटनेस को भी यहाँ पर यूज़ करके रखना है, जिससे आपकी मोबाइल की बैटरी काफ़ी हद तक सेव हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों मैं सेवन बताने वाला हूँ, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है, यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे, आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैटरी एंड डिवाइस केयर, आपको उस पर जाना है। उस पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जाना है थ्री डॉट्स पे। थ्री डॉट्स पे जाने के बाद आपको जाना है ऑटोमेशन पे, आपको दिख रहा होगा ऑटोमेशन पे जाना है। ऑटोमेशन पे जाने के बाद सबसे ऊपर मिल रहा है आपको ऑटो ऑप्टिमाइज डेली, सबसे पहला जो फीचर है आपको इसको ऑन कर लेना है। इससे होगा क्या, ये बैकग्राउंड में जितनी भी ऐप्स आपकी रन कर रही होती हैं ये सारी उनको क्लोज कर देता है, या बोल सकते हैं रिसेंटली वाले को डिलीट नहीं करेगा, जितनी भी फालतू की जो आपकी रैम में यूज़ हो रही होंगी उन ऐप्स को बंद कर देगा और उससे आपकी बैटरी सेव हो जाएगी। आप देखेंगे यह दिन में एक बार होता है, वंस अ डे। ये मैंने यहाँ पर क्लिक करके रखा है और मैंने टाइम सेट कर रखा है तीन का। आप चाहें तो अपने हिसाब से टाइम सेट कर दीजिए कि इस टाइम पे ऑटोमेटिक ये वर्क कर ले, तो इससे भी आपकी मोबाइल की बैटरी बहुत हद तक सेव हो जाएगी। उसके बाद जो सेवेंथ के बाद एट बताने वाला हूँ वो है एडिक्टिव पावर सेविंग मोड। आपको इसको ऑन कर लेना। इससे क्या होगा दोस्तों, ये आपके मोबाइल के यूजेस के हिसाब से, मतलब कि आप कम कब कब अपना मोबाइल को यूज़ करते हैं, कब कब अपने मोबाइल को यूज़ नहीं करते, उसके हिसाब से अपने मोबाइल आपके मोबाइल को पावर सेविंग मोड पे ले लेगा, जिससे आपकी मोबाइल की बैटरी काफ़ी हद तक सेव हो जाएगी दोस्तों। तो आपको इन दोनों को भी ऑन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों जो नाइन्थ बताने वाला हूँ उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है आपके बैटरी वाले ऑप्शन पे। बैटरी वाले ऑप्शन पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर मोर, मोर बैटरी सेटिंग पे ऑप्शन पे। यहाँ जाना है आपको मोर बैटरी वाली सेटिंग पे। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल रहा है एडिक्टिव ब्राइटनेस का, आपको दिख रहा होगा adaptive brightness, sorry adaptive battery वाला ऑप्शन आपको सबसे ऊपर मिल रहा है, एडिक्टिव बैटरी वाला। आपको इसको भी you on कर लेना है। इससे क्या होगा, limit battery use for app that you don't not is often, मतलब कि जिन ऐप्स को आप यूज़ नहीं कर रहे हो उनको ये बैटरी देना बंद कर देगा, जिससे आपकी वहाँ पर बैटरी सेव हो जाएगी दोस्तों। उसके बाद मैं एक और फीचर बताने वाला हूँ, उसके इसलिए आपको जाना होगा बैक और यहाँ पर जाना है बैकग्राउंड यूजर्स लिमिट पे। यहाँ जाने के बाद आपको सबसे ऊपर ऑप्शन मिल रहा है put unused app to sleep. Put unused app to sleep दिख रहा होगा, आपको इसको ऑन कर लेना है। बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑफ रहता है, आपको इसको ऑन कर लेना है। इससे होता क्या है दोस्तों, जितने भी आप मतलब आप बहुत सारी मोबाइल में ऐप डाउनलोड कर लेते हैं, उनको यूज़ नहीं करते बट उनको डिलीट भी नहीं करना चाहते, उस केस में आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इससे क्या होगा, जितनी भी फालतू की ऐप जो आप यूज़ करते नहीं है, रेयरली केस में यूज़ करते हैं, मतलब कभी कभार महीने में, हफ्ते में एक एक बार, तो उनको ये बैटरी नहीं देगा जब तक कि आप उसको ओपन नहीं करेंगे, तो वहाँ पर आपकी मोबाइल की बैटरी सेव हो जाएगी दोस्तों। उसके बाद मैं एक और लास्ट फीचर बताने वाला हूँ, या बोल सकते हैं इलेवेंथ फीचर बताने वाला हूँ। उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है ऐप्स में। ऐप्स में जाने के बाद सेटिंग के अंदर ऐप्स में जाना है। ऐप्स में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ थ्री डॉट्स में। थ्री डॉट्स में जाने के बाद आपको जाना है स्पेशल एक्सेस में। स्पेशल एक्सेस में जाने के बाद आपको जाना है ऑप्टिमाइज बैटरी यूजर्स पे, आपको उस पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर आप चाहें तो उसको ऑल पे क्लिक कर लीजिए। यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, जितनी भी आपके मोबाइल में थर्ड पार्टी ऐप है आप उनको यहाँ पर क्लिक कर देंगे। उससे होगा क्या, optimise app will less battery, आप जिस पर क्लिक कर देंगे तो वो ऐप बैकग्राउंड में रन नहीं होगी और वहाँ पर आपके मोबाइल की बैटरी सेव हो जाएगी। तो लाइक देख रहे हैं आपको सारी ऐप्स मिल जाएंगी। अब मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ जो टिक नहीं होंगी, अधिकतर तो टिक रहती हैं, लाइक ये इंस्टाग्राम टिक है, ये बैकग्राउंड में डेटा नहीं खाएगा।
काइट, तो ये सब मैंने उसको ऑन करके रखा हुआ है। अगर आपके मोबाइल में ऑन नहीं है तो आपको इनको ऑन कर लेना है, इससे भी आपके मोबाइल की बैटरी काफ़ी हद तक सेव हो जाएगी। ये आप थर्ड पार्टी ऐप में ही कर सकते हैं, मतलब कि जो ऐप आपने अलग से डाउनलोड करी है उन ऐप्स में ही कर सकते हैं। जैसे कि कंपनी की जो ऐप्स हैं उसको आप ये आप यूज़ नहीं कर सकते, या बोल सकते हैं उसको आप इस पर ऑप्टिमाइज बैटरी यूज़ इस पर नहीं डाल सकते हैं। आपको यहाँ सारी ऐप्स मिल जाएगी, आपको बाय डिफ़ॉल्ट उनको ऑन या ऑफ कर लेना है। लाइक आपको दिख रहा होगा ये Samsung विजिट इन इन आप यहाँ पर चाहें तो उसको ऐप्स नॉट ऑप्टिमाइज़ पे कर देंगे। जितनी भी ऐप्स नॉट ऑप्टिमाइज़ होंगी सब आपको दिख जाएंगी। आपको सिंपली उस पर यूज़ कर ऑन करना है और वो ऑन हो जाएंगी। दोस्तों ये मैंने कुछ आपको टिप्स बताई, ये डेफिनेटली आपके मोबाइल में बहुत अच्छे से वर्क करेंगी। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपके मोबाइल की बैटरी की लाइफ इन स्टेप्स को फॉलो या इन टिप्स को फॉलो करने के बाद इंक्रीज हुई है दोस्तों, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और हो सके दोस्तों मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं दोस्तों और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।